हेलो च्टूडे मैं जितेन पुमार जैस्वाल चंद्रभान सींग इंटर कालेज इटबाहरा गोवर वस्ती द्वारा सच्चालेज आनलाइन क्लास में आपका स्वागत करता हूँ आज हम लोग कच्छा 9 के फिजिस्टी क्लास में पढ़ेंगे मोसं पार्ट 11 इस पार्ट में हम लोग NCRT बुक के कुछ प्रस्णों को हल करेंगे तो देखेते हैं पहला कोचन क्या है तीन सव मीटर सरण रेखिये पत पर जोसफ जाहि जाहि करते हुए दो मिनट तीस सेकेंड में एक सीरे ए से दूसरे सीरे बी पर पहुंचता है और गुंदर एक मिनट में सव मीटर पीछे बी दूसी पर पहुंचता है जोसफ की आउसस चाल और आउसस बेख क्या होंगे ये आपका पहला इंटेसर दिया गया है सीरे ए से सीरे बी तक और दूसरा क्या है सीरे ए से सीरे सी तक तो सबसे पहले होगे रेखां चित्रखी की लेते हैं जोसफ यहां से चलना प्राराओं करता है और यहां से लेखे यहां तक की जो दूरी है 300 मीटर वह से करके कहां पहुशता है बिन बी पर पहुशता है और देखे फिल क्या करता है वो गूम कर पीछे बिन सी पर तो आपको बता देखे यहां से यहां तक चलने में जो समय लगा वह आपका कितना था दो मिनट तीस शेकर और यहां से यहां तकाने में जो समय लगा वह आपका था एक मिनट एक मिनट तो हमको लगता है डाइगराम आप समझ गये होंगे अब हम लोग पहला वोचत सालू करते हमें ए वाला पर तो यह वाला पर क्या है सीरे ए से सीरे बी तक तो सीरे ए सीरे बी तक हमको क्या निकालना है जो सक पर और सक चार और और सक बे तो निकेंगे सीरे ए से सीरे बी तक पहला देते हैं तय की गई दूरी तो तय की गई दूरी कितनी तय के दूरी है तो आपका हो गया तील सो मीटर विस्थापन देख लेते हैं विस्थापन क्या होगा तीन सो मीटर अब समय है दो मिनट तीन सेकट क्या है दो मिनट तीन सेकट अब यह जाना दो पुरे है साथ क्या जानते हैं मिल में साथ सेकंड होता है धन तीन यह आपका हो जाएगा यहां हो जाएगा तो यह आपका हो गया है 120 धन तीस सेकंड और आपका हो जाता है यह एक सो पचास एक सो पचास क्या हो गया है कि एक से बीज तक है चाल किसा होगा तो चाल बराबर होता है दूरी बटा समय चाल बराबर के आपका है दूरी बटे समय चाल कितना है तो चाल परी डूरी कितना है तो दूरी आपका है 300 मीटर और समय कितना है 350 सेकेंड अब हो जाएगा चाल बराबर कितना हो जाएगा चाल पराबर हो जाएगा दो मीटर प्रति सेकेंड अब बेग जान कर देते हैं तो बेग बराबर हो जाएगा है 20 खापन बटे समय 20 खापन बटे समय और 20 खापन कितना है तो 20 खापन आपका 300 मीटर है और समय कितना है 150 सेकेंड और यह आपका हो जाएगा दो मीटर प्रति सेकेंड सेकेंड इसका दिये हुआ कि सिरे ए से बी तक जो चाल होगा और बेग यह दोनों बराबर होंगे जिनका मांच इतना है दो मीटर प्रति सेकेंड लोग देखेंगे बी वाला कोर्शन सिरे ए से सिरे सी तक अब क्या ग्राब करना है आउसक चार और आउसक बेग तो हम लोग निखेंगे सिरे ए से सिरे सी तक है यहीं सिरे ए से सिरे सी तक है पहले क्या हम लोग निकालेंगे दूरी क्या निकालेंगे दूरी तो आपको बता दें कि दूरी कैसे हो जाएगी कैसे निकालेंगे तो इस पहले क्या ता यह से भी यानि हो गया आपका एगी फिर क्या जाएगी तो हो गया भी सी ऐसे निकालेंगे अगे तीन सो मीटर वीज़ी का माल कितना है तो मीटर और दोनों दोड़नेंगे पर उड़ाते हैं आपके चार्व मीटर विस्थापन दें लेते हैं विस्थापन कितना होगा तो विस्थापन क्यों हो जाएगा पहले कितना चाहिए लेकिन देख रहे हैं कि पुना है वो किस की तरफ हा रहा है किस की तरफ हा रहा है , कि की तरह रहा है और चाहिए कि तो हो जाएगा क्यों हो अश्थ क्योंकि आँ से विस्थापन लाब होता है वह सकीं अ की प्राहमी कि स्थिट है इन्टिमी स्थित क्या है इतो हम क्या करेंगी 300 मैं से 100 गटा लेकर तो आपका आजाएगा 200 मीटर क्या जाएगा 200 मीटर मतलब दूरी कितना होगा 400 मीटर और 25 कितना होगा 200 तो पहले एसे बी तक जाने में कितना समय लगा था दो मिनट तीस सेकंड ती हो जाएगा दो मिनट तीस सेकंड प्लस गूं के आने में कितना समय लगेगा तो एक गूं के आने में कितना समय लगा तो यह आपका हो जाएगा एक मिनट अब यहां इसको भल कर देते हैं तो आप जाते ही इसका जो मान आया है कितना एक इसको पचार सेकंड आया है और यह क्या हो जाएगा तो इसे में हो जाएगा यह 210 सेकंड कितना है 210 सेकंड अब हम लोग चाल देखेंगे तो चाल बरावर होता है दूरी बटा समय दूरी कितना है तो दूरी आका हुआ है 400 लिटर और समय 210 सेकंड 210 सेकंड अब देखें यहां से तूरी कट गया तो आका हो गया 40 बटे 21 और जोंभा देखेंगे तो हो जाएगा एक साई 19 बटे 21 अब इस खापन देखेंगे जाए 20 परी अब बेग देखेंगे जाए बेग वर आजर क्या होता है 23ज happening कि बटे 30 कि विश्थापन कि इसना कर विश्थापन और जोंगार और हेगा 200 अब आपका Data ऑफिज सरी उपर हो गया अब का मिटो चरते सेकंड एg कि तो इस आपन कि अ सबीचिन क्या हो गया आपका 200 मिटर और समय क्या हो गया तो समय शोत अब गया आपका कि दो को दस सेकेंड अब यह आपका हो जाएगा तो आपका यह जो कोष्चन था वह हल हो गया है आसा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा अब फिजिक्स के सवालों को अच्छे से अभ्यास करेंगे और बार बार अभ्यास के द्वारा अपने आपको मजबूत करेंगे